Hello guys, welcome to our new video. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि BCECE के तरफ से एक नोटिस जारी हुई है और ये इस नोटिस में बहुत बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं कि ये नोटिस है क्या, क्या फिर से एग्ज़ाम होगी BCECLE वालों की? तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। तो ये मेनली जो नोटिस है उसमें यह बताया गया है कि जो फर्स्ट ईयर में एडमिशन होता था बीटेक में, उसके लिए आप लोगों की एलिजिबिलिटी क्या थी? ट्वेल्थ JEE MAINS में अपीयर होना पड़ेगा, ठीक है, या नहीं तो BCECE अपनी एक एग्ज़ाम लेती थी जैसे एल की लेती है, ठीक है। तो मेनली जो ये अभी काउंसलिंग चल रहा था, ठीक है, काउंसलिंग चल रहा था किसका, वो BCECE के फर्स्ट ईयर में जो एडमिशन लेने वाले हैं उनका काउंसलिंग चल रहा था, तो उसी को रोक दिया गया है। और जिनका जिनका काउंसलिंग हो गया, जिनको कुछ अगर सीट अलॉट हो गया था तो वो नल हो जाएगा, मतलब उसको कुछ नहीं मिला। अगर मान लीजिए किसी को एमआईटी या BCE मिल चुका था तो वैसा कुछ नहीं होने वाला है, वो नल हो गया, अब ख़त्म, जीरो, अब शुरू से फिर से काउंसलिंग होने वाला है। ऐसा इसलिए क्योंकि डिप्लोमा से जो इंजीनियरिंग डिप्लोमा जो पास किए हुए हैं उनको भी एलिजिबल कर दिया गया है। जी हाँ, उनको भी एलिजिबल कर दिया गया है। एक तो डिप्लोमा वाले BCECLE में तो हैं ही एलिजिबल, और ऊपर से क्या हुआ कि जो विद्यार्थी फर्स्ट ईयर में भी एडमिशन कराना चाहते हैं तो वो भी इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा इसलिए क्यों किया गया क्योंकि स्टूडेंट का संख्या जो है डिप्लोमा इंजीनियर जो करना चाहते हैं बीटेक वो ज़्यादा है और वैसे भी सीट भर नहीं रही है UGEAC की, ठीक है। तो इसीलिए ऐसा किया गया है, चूँकि सरकार को चाहिए पैसा और सीट फुलफिलमेंट, तो वो अपना अपना स्कीम निकालती है। तो यह आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ा मौका हो गया, बहुत ही ज़्यादा मतलब सुहाना अवसर जिसको बोलते हैं ना, तो सोने पे सुहागा है कि आप लोगों को ऐसा अवसर मिल रहा है। और आप लोग क्या करिए, अब आपका नया पोर्टल इशू हुआ है, नया नोटिस, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा। उसमें कहा गया है कि UGEAC के लिए अप्लाई करने के लिए जो एलिजिबिलिटी है वो डिप्लोमा इंजीनियरिंग जो पास हो गए हैं उनको भी दी जाएगी, तो आप उधर से भी अपना करवा सकते हैं। तो जिनका रैंक पीछे आया हुआ है तो उनको चिंता करने की कोई बात नहीं है, ठीक है। आपका जो मार्क्स आया है डिप्लोमा इंजीनियरिंग में उसके बेसिस पे आप लोगों को सीट अलॉट किया जाएगा और आपका जो कंपटीशन होगा वो JEE MAIN वाले वो सब के छात्र के साथ होगा, ठीक है। तो उसी हिसाब से आप लोगों को सीट अलॉट किया जाएगा। तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा मौका है। और जो BCECE वाले जो स्टूडेंट थे, जो ट्वेल्थ वाले थे, तो उनके लिए ये दुख खबरी ही हुई ना कि जिनका रैंक आ गया था आगे, अब उनको और पीछे मिलेगा, क्योंकि डिप्लोमा इंजीनियरिंग को जो मतलब एलिजिबल कर दिया गया है, उसको एंट्री करा दिया गया है, उसके वजह से सीट की जो परसेंटाइल है वो बढ़ेगी, होगी ना, तो कंपटीशन ज़्यादा होगा। तो यही सब बात है। आप लोगों को ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि कैसे क्या ये है नोटिस, तो वैसे भी आप पढ़ सकते हैं कि This is to inform diploma engineer, ठीक है, this is to inform diploma engineer pass candidate and all concerned that it has been decided by the Science and Tech Department of Government of Bihar to allow the diploma engineering pass candidate to be eligible for applying for UGEC 2020। समझे? तो आप यूजी मतलब क्या होता है, अंडर ग्रेजुएट एंट्रेंस जो <clears throat> कॉमन टेस्ट होता है, ठीक है, उसमें एडमिशन के लिए गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज में, जी हाँ, ठीक है। तो आपका ऐसा नहीं है कि एलई का एग्ज़ाम दोबारा लिया जाएगा, वो तो आपका साइड से चल ही चलेगा ही, ठीक है, वो तो पहले से ही एलिजिबिलिटी थी, बस यहाँ एलिजिबिलिटी आप लोगों को बढ़ा दी गई फर्स्ट ईयर में एडमिशन के लिए, तो सुनहरा मौका है। और भी बात यह है कि और जो बच्चे छूट गए थे, ठीक है ना, ट्वेल्थ करके जो बच्चे छूट गए थे, तो उन लोगों के लिए भी एक चांस दिया गया है। रजिस्ट्रेशन फिर से होगा once again to allow eligible candidates to register and apply for UGEC। तो इसलिए मेरिट सीरियल जो जिस हिसाब से चॉइस फिलिंग हुआ था वो बंद कर दिया जाएगा, मतलब कि काउंसलिंग बंद, और जो भी जो भी कुछ भरे हुए थे उनको treated as null and void, उनको जीरो माना जाएगा, वह फिर से होगा। और जो डेट काउंसलिंग की फिर से आएगी वह कुछ दिन बाद आएगी, जब आप लोगों का फिर से इसमें रजिस्ट्रेशन कर दिया जाएगा लड़कों के द्वारा। तो यही है। तो ज़्यादा कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है। BCECE LE के लिए कोई चिंता वाली बात नहीं है BCECE LE स्टूडेंट के लिए, और उनके लिए एक तरह से एडवांटेज ही है। और BCEC जो फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेते उनके लिए थोड़ी सी दुख खबर है, और इसके कारण क्या होगा कि सेशन भी लेट होता जा रहा है, ठीक है ना। तो यही सब बात है। और किसी भी तरह का कन्फ्यूज़न हो तो नीचे कमेंट करिए। और इसका जो न्यू रिवाइज्ड आ गया है, इसका UGEAC का रिवाइज्ड जो प्रोस्पेक्टस आया है, उस पर भी मैं ये वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, कि कितना परसेंट पे कैसे क्या होगा और आपका JEE MAINS से कैसे टक्कर होगा, क्योंकि आपका तो परसेंटेज जो है वो 75 इस टाइप से है और उन लोगों का तो परसेंटाइल होता है, तो कैसे कंपटीशन होगा ये सब के बारे में। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और दोस्तों को शेयर करिए जिनका रैंक कम आया है, उनके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, ठीक है। चलिए, धन्यवाद।